हेलो स्टूडेंट्स, आज हम CYCAS PART III में CYCAS के रैकिस और Leaflet की आंतरिक संरचना या इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे। आइए सबसे पहले हम बात करते हैं T.S of Rachis की। स्टूडेंट्स, CYCAS के प्लांट में सबसे ऊपर की ओर स्टेम के टिप पर पत्तियाँ सर्पिलाकार क्रम में लगी रहती हैं। ये फोलिएज लीव्स आकार में बहुत बड़ी होती हैं और इसके सेंटर में एक रैकिस मौजूद होता है जिसके दोनों तरफ लीफलेट्स मौजूद होती हैं। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, सेंटर में ये एक रैकिस है और इसके दोनों तरफ से लीफलेट्स निकली हुई हैं। अगर हम इस रैकिस का T.S या अनुप्रस्थ काट काटें तो इट इज़ रोम्बॉइडल, बाइकॉन्वेक्स और रफली सिलेंड्रिकल इन आउटलाइन। तो ये जो T.S होगा वो एक, अ, सिलेंड्रिकल आउटलाइन वाला होता है। If the section passes through the base, middle और apex of the rachis respectively. अगर ये जो, अ, लीफ है चूँकि साइज में बहुत बड़ी होती है, इसके बेस से हम अगर रैकिस का T.S काटें, मिडल पोर्शन से और टिप से अगर रैकिस का T.S काटें तो इसकी संरचना में कुछ हल्का सा हमें डिफरेंस देखने को मिलता है। Two arms are present on rachis, one on each side. Rachis का जब हम T.S काटते हैं तो ये सिलेंड्रिकल होता है, लेकिन इसके दोनों तरफ से दो आर्म्स निकली हुई दिखाई देती हैं। चूँकि रैकिस के दोनों तरफ से Leaflet निकली हुई है, इसीलिए रैकिस के T.S में भी हमें हर साइड में एक-एक आर्म निकली हुई दिखाई देती है। These are the bases of the leaflets which arise from the rachis. और ये जो आर्म्स हैं वो हमारे Leaflet का बेस होती हैं। The outermost layer consists of thick-walled epidermis which is heavily cuticularized. चूँकि CYCAS एक ज़ीरोफिटिक प्लांट है, इसीलिए रैकिस का जब हम T.S काटते हैं तो इसके सबसे बाहर की जो आउटर मोस्ट लेयर है वो थिक वॉल्ड एपिडर्मिस की बनी हुई होती है और साथ ही साथ इस एपिडर्मिस पर एक क्यूटिकल की परत जमी हुई होती है।
The continuity of epidermis is broken by many sunken stomata present on upper as well as lower sides of the rachis. हमारे रैकिस की जो एपिडर्मिस है उसमें अपर एपिडर्मिस और लोअर एपिडर्मिस दोनों तरफ संकन स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं। संकन स्टोमेटा किसी भी जीरोफिटिक प्लांट का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, क्योंकि ये जो स्टोमेटा हैं वो ट्रांसपीरेशन की रेट को कम करते हैं। Below the epidermis is present chlorophyll containing cells of chlorenchyma followed by thick walled sclerenchymatous region. और हमारे जो CYCAS का RACHIS है उसके एपिडर्मिस के जस्ट नीचे क्लोरेनकाइमा प्रेजेंट होता है, मीन्स क्लोरोफिल कंटेनिंग सेल्स, और उसके नीचे स्क्लेरेनकाइमेटस रीजन होता है, मीन्स स्क्लेरेनकाइमा की सेल्स प्रेजेंट होती हैं जो हमारी फोलिएज लीव्स को मजबूती प्रदान करती हैं। Sclerenchyma is four to six layered और स्क्लेरेनकाइमा की चार से छः लेयर्स मौजूद होती हैं, जैसा कि हम इस डायग्राम में देख सकते हैं। सबसे बाहर की ओर एपिडर्मिस जिस पर थिक क्यूटिकल की लेयर है, उसके बाद क्लोरेनकाइमा और उसके नीचे चार से छः लेयर्ड की स्क्लेरेनकाइमा मौजूद होती है। Below the sclerenchyma is present a large region of ground tissue consisting of thin walled parenchymatous cells. अब ये जो सेंटर में हम ग्राउंड टिश्यू देख रहे हैं, ये ज़्यादातर हमारे RACHIS का पार्ट पैरेन्काइमेटस सेल्स का बना हुआ होता है, जिसे हम ग्राउंड टिश्यू कहते हैं। In this region are present many mucilaginous canal and vascular bundle. और इस ग्राउंड टिश्यू में बहुत सारी म्यूसिलेजिनस कैनाल और वैस्कुलर बंडल्स प्रेजेंट होते हैं। Each mucilaginous canal is double layered structure consisting of an inner layer of epithelial cells surrounded by an outer layer. एक म्यूसिलेजिनस जो कैनाल है वो डबल लेयर्ड होती है, अंदर की ओर एपिथेलियल सेल की लेयर और बाहर की ओर एक प्रोटेक्टिव लेयर उसको कवर किए रहती है। Vascular bundles are arranged in omega shaped manner. हमारे जो CYCAS के RACHIS का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है कि इसके अंदर वैस्कुलर बंडल्स का अरेंजमेंट उल्टे ओमेगा शेप का होता है। इस तरीके से हमारे वैस्कुलर बंडल्स अरेंज रहते हैं, क्योंकि RACHIS के दोनों तरफ से Leaflet निकली रहती है, तो इन Leaflet पर जो वैस्कुलर बंडल्स की सप्लाई जाती है, जिसकी वजह से ये हमारे वैस्कुलर बंडल्स इस तरीके से उल्टे ओमेगा शेप के दिखाई देते हैं।
Each vascular bundle is conjoint, collateral and open and remains surrounded by a bundle sheath. अब अगर हम एक इंडिविजुअल वैस्कुलर बंडल की बात करें तो हर वैस्कुलर बंडल जाइलम और फ्लोएम का मिलकर बना हुआ होता है। इसमें जाइलम अंदर की ओर और फ्लोएम बाहर की ओर सिचुएटेड रहते हैं। साथ ही साथ इन जाइलम और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम मौजूद होती हैं और हर वैस्कुलर बंडल एक, अ, bundle sheath, single layered bundle sheath के द्वारा प्रोटेक्ट रहता है। In vascular bundles the xylem is present towards inner side consisting of tracheids and xylem parenchyma with no vessels. जैसा कि हमने जिम्नोस्पर्म्स के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स में पढ़ा था कि इसके वैस्कुलर बंडल में जो जाइलम होते हैं वो ट्रैकीड्स और जाइलम पैरेन्काइमा के बने हुए होते हैं और इसके अंदर वेसल्स अनुपस्थित होती है। तो उसी प्रकार का जाइलम हमारे CYCAS के RACHIS में भी देखने को मिलता है। It is separated from the phloem by the cambium और जाइलम और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम मौजूद होती है। The xylem is diploxylic, that is it is consisting of centripetal and centrifugal xylem. हमारे जो CYCAS के RACHIS का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है कि इसके अंदर एक तो वैस्कुलर बंडल उल्टे ओमेगा शेप में अरेंज है और दूसरा इसके अंदर डिप्लोजाइलिक कंडीशन है, मीन्स दो तरीके के जाइलम, सेंट्रीपीटल और सेंट्रीफ्यूगल जाइलम मौजूद होते हैं। Phloem is present on outer side and consist of sieve tubes and phloem parenchyma with no companion cells. यहाँ पर फ्लोएम में भी चालनी नलिकाएं और फ्लोएम पैरेन्काइमा मौजूद होती हैं, लेकिन कंपेनियन सेल्स या सहायक कोशिकाएं अनुपस्थित होती हैं। The vascular bundle show different structures at different levels of rachis, starting from the base to the apex with regard to the diploxylic nature as under. अगर हम हमारे CYCAS के RACHIS की बात करें और इसमें जो डिप्लोजाइलिक कंडीशन है, मीन्स दो प्रकार के जाइलम, सेंट्रीपीटल और सेंट्रीफ्यूगल जाइलम, इसके आधार पर देखें तो अगर हम RACHIS को Leaflet के बेस से काटें तो वहाँ पर वैस्कुलर बंडल में जाइलम की कंडीशन अलग होगी और अगर एक Leaflet को बीच से काटें तो वहाँ पर रैकिस में जाइलम की कंडीशन अलग होगी और साथ ही साथ अगर हम एपेक्स या टिप से रैकिस का टीएस काटें तो वहाँ पर जो जाइलम की कंडीशन है वो अलग होती है। तीनों ही कंडीशंस में मीन्स बेस, मिडल और एपेक्स से अगर हम रैकिस का टीएस काटते हैं तो किस प्रकार के वेस्कुलर बंडल्स पाए जाते हैं उसके बारे में हम पढ़ते हैं। Vascular bundles at the base of rachis. अगर हम रैकिस मीन्स हमारा जो Leaflet का लीफ का जो बेस है वहाँ से रैकिस का टीएस काटें तो किस प्रकार के वेस्कुलर बंडल दिखाई देंगे। Only the centrifugal xylem is well developed. Means अगर हम रैकिस को लीफ लीफ के बेस से काट रहे हैं तो वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सेंट्रीफ्यूगल जाइलम हमें दिखाई देते हैं, जहाँ पर प्रोटोजाइलम सेंटर में सिचुएटेड है। Its protoxylem faces towards the centre showing endarch condition. Means protoxylem अंदर की ओर है और मेटाजाइलम बाहर की ओर है, मीन्स एंडार्क कंडीशन है। Centripetal xylem is not developed. यहाँ पर हमें सेंट्रीपिटल जाइलम अनुपस्थित दिखाई देते हैं। मीन्स बेस, अगर रेकिस बेस का है तो वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सेंट्रीफ्यूगल जाइलम ही दिखाई देगा। अब अगर हम बात करें मिडल पोर्शन की, कि मिडल से अगर हमने रैकिस का टीएस लिया है तो वेस्कुलर बंडल्स किस प्रकार के होंगे। यहाँ पर centripetal xylem as well as centrifugal xylem are present showing diploxylic condition. Means जो डिप्लोजाइलिक कंडीशन की हम बात कर रहे थे, मीन्स जाइलम के दो रूप दिखाई देते हैं, सेंट्रीपीटल और सेंट्रीफ्यूगल, दोनों ही कंडीशन हमें मिडल पोर्शन में दिखाई देती है। यहाँ पर इस डायग्राम में हम देख सकते हैं सबसे ऊपर की ओर सेंट्रीफ्यूगल जाइलम है, सेंटर में प्रोटोजाइलम मौजूद है। अब इस प्रोटोजाइलम के नीचे की तरफ सेंट्रीपीटल जाइलम उपस्थित होता है। Centripetal xylem is present just opposite to the protoxylem of the centrifugal xylem. तो इस तरीके से हमें ये जो दोनों प्रकार के जाइलम है वो रैकिस को अगर हम मिडल से काटें तो आसानी से दिखाई देते हैं। Vascular bundle at the apex of the rachis. अब अगर हम रैकिस को पूरे लीफ के टिप से मीन्स एपेक्स वाले पोर्शन से अगर टीएस काटें तब हमें किस प्रकार का जाइलम दिखाई देता है। Centripetal xylem is well developed. यहाँ पर बेस की उल्टी कंडीशन है, मीन्स रिवर्स पोजीशन है। यहाँ पर जो सेंट्रीपीटल जाइलम है वो तो वेल डेवलप्ड है, लेकिन जो सेंट्रीफ्यूगल जाइलम है वो हाईली रिड्यूस्ड है।
Centrifugal xylem is much reduced and present in the form of two patches lying one on each side of the protoxylem element of centripetal xylem. यहाँ पर सेंट्रीपिटल जाइलम का जो प्रोटोजाइलम है उसके दोनों तरफ इस तरीके से एक पैच के रूप में हमें सेंट्रीफ्यूगल जाइलम दिखाई देता है अगर हम किसी भी लीफ के एपेक्स वाले पोर्शन से रैकिस का टीएस काटें। At the extreme tip the centrifugal xylem is totally absent. और अगर बिल्कुल एक्सट्रीम टिप की हम बात करें तो ये जो सेंट्रीफ्यूगल जाइलम देख रहे हैं ये भी वहाँ पर अनुपस्थित होंगे। मीन्स जैसे जैसे हम बेस से ऊपर की ओर टिप वाले पोर्शन की ओर ग्रो करते हैं वैसे वैसे सेंट्रीफ्यूगल जाइलम जो बेस पर वेल डेवलप्ड थे वो कम होते चले जाते हैं और सेंट्रीपिटल जाइलम डेवलप होता, होता चला जाता है। और जब हम टिप पर पहुंचते हैं तो सिर्फ और सिर्फ सेंट्रीपिटल जाइलम दिखाई देते हैं, सेंट्रीफ्यूगल जाइलम यहाँ पर, अ, टोटली एब्सेंट हो जाते हैं। यहाँ पर हम इस डायग्राम में CYCAS के तीनों पोजीशन मीन्स हमारे रैकिस को अगर हम बेस से काटें, मिडल से और एपेक्स पोर्शन से लें तो इस तरीके से हमें जाइलम की अलग-अलग कंडीशन दिखाई देती है। फर्स्ट कंडीशन यहाँ पर हमने रैकिस को लीफ के, अ, बेस से लिया है। सेंट्रीफ्यूगल जाइलम वेल डेवलप्ड है, प्रोटोजाइलम सेंटर में सिचुएटेड है, कैम्बियम और फ्लोएम हम यहाँ पर देख सकते हैं। अगर हम मिडिल पोर्शन की बात करें तो यहाँ पर दोनों प्रकार के जाइलम हम क्लियरली दिखाई देते हैं, centrifugal as well as centripetal xylem. लेकिन जैसे जैसे ऊपर की ओर जाते हैं सेंट्रीपीटल जाइलम वेल डेवलप्ड है, सेंट्रीफ्यूगल जाइलम हाईली रिड्यूस्ड हैं, दो पैचेस के रूप में दिखाई दे रहा है। और अगर हम एक्सट्रीम टिप की बात करें तो ये जो सेंट्रीफ्यूगल जाइलम है ये भी वहाँ पर एब्सेंट हो जाता है। तो इस प्रकार से हमारे रैकिस में डिप्लोजाइलिक कंडीशन हमारे CYCAS के रैकिस में टीएस में दिखाई देती है। ये CYCAS के रैकिस के टीएस का हम आउटलाइन डायग्राम और सेलुलर डायग्राम की अगर हम बात करें तो इस तरीके से आउटलाइन डायग्राम में हम दो, अ, ब्रांचेज या साइड में लेटरल ब्रांचेज देख सकते हैं जो कि Leaflet क्या बेस होंगी। उल्टे ओमेगा शेप में हमारे वेस्कुलर बंडल्स अरेंज हैं।
यहाँ पर सेलुलर डायग्राम में हम संकन स्टोमेटा देख सकते हैं। सबसे ऊपर थिक क्यूटिकल की लेयर है। चूँकि हमारे जो साइकस का प्लांट है वो जीरोफिटिक है तो इसकी एपिडर्मिस पर क्यूटिकल प्रेजेंट है। अपर एपिडर्मिस, यहाँ पर अपर एपिडर्मिस सिंगल लेयर्ड है, जिसमें जगह जगह पर संकन स्टोमेटा मौजूद हैं। एपिडर्मिस की जस्ट नीचे क्लोरेनकाइमा प्रेजेंट है, जिसके अंदर वो सेल्स मौजूद हैं जिनके अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है। इसके जस्ट नीचे स्क्लेरेनकाइमेटस टिश्यू की चार से छः लेयर मौजूद होती हैं, जो कि हमारी फोलिएज लीव्स को मजबूती प्रदान करती हैं। और सबसे ज़्यादा जो पोर्शन है वो ग्राउंड टिश्यू का है। ये ग्राउंड टिश्यू पैरेन्काइमेटस या मृदुतकी कोशिकाओं का बना हुआ होता है, जिसमें जगह जगह पे म्यूसिलेज डक्ट्स हम देख सकते हैं, जिसमें टू लेयर्ड है, अंदर एपिथेलियल सेल की बनी हुई कोशिकाएं और ऊपर आउटर सेल्स हैं जो इसे प्रोटेक्ट करती हैं। सेंटर में एक वेस्कुलर बंडल हमें दिखाई देता है। एक हर बंडल बंडल शीथ द्वारा प्रोटेक्टेड रहता है। बाहर की ओर फ्लोएम और अंदर की ओर जाइलम मौजूद होता है। जाइलम दो तरीके का है, सेंट्रीफ्यूगल एंड सेंट्रीपिटल जाइलम, और जाइलम और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम उपस्थित होती है। अब हम बात करते हैं हमारे साइकस की Leaflet की टीएस के बारे में। स्टूडेंट्स, साइकस का जो Leaflet है वो अलग-अलग स्पीशीज़ में अलग-अलग प्रकार का होता है। हम बात करेंगे Cycas रिवोल्यूटा के Leaflet की अनुप्रस्थ काट के बारे में। It can be differentiated into a swollen midrib portion and two lateral wings. जैसा कि हम सभी को मालूम है कि साइकस का जो, अ, फोलिएज लीफ है इसके अंदर सेंटर में एक रैकिस होती है और दोनों तरफ 80 से लेकर 100 तक लीफलेट्स मौजूद होती हैं। और ये जो Leaflet है इसके सेंटर में एक मिडरिब या मध्य शिरा मौजूद होती है, जिसकी दोनों तरफ से लेटरल विंग्स निकली हुई होती हैं। The wings are curved downwards और रिवोल्यूटेड एट the margins. यहाँ पर ये जो Cycas रिवोल्यूटा है इसकी खासियत है कि इसके जो, अ, विंग्स हैं, मीन्स जो, अ, Leaflet के कॉर्नर्स हैं वो नीचे की ओर मुड़े हुए होते हैं, मीन्स रिवोल्यूटेड होते हैं। इसी के आधार पर इस स्पीशीज़ का नाम Cycas रिवोल्यूटा है, क्योंकि इसके जो लीफ के मार्जिन्स हैं वो नीचे की ओर रिवोल्यूटेड हैं या नीचे की ओर मुड़े हुए हैं।
Outermost layer consist of thick walled epidermis surrounded by a layer of cuticle. जैसा कि हमने रैकिस में देखा कि एपिडर्मिस के बाहर की ओर थिक क्यूटिकल मौजूद है, वैसे ही हमारे Leaflet में भी एपिडर्मिस के बाहर की ओर थिक क्यूटिकल प्रेजेंट है। Upper epidermis is a continuous layer while the continuity of lower epidermis is broken by many sunken stomata. और Leaflet के अंदर ऊपर की एपिडर्मिस में आ, कोई स्टोमेटा प्रेजेंट नहीं होते हैं, लेकिन लोअर एपिडर्मिस में संकन स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं। Below the upper epidermis is present the sclerenchymatous hypodermis, which is more cell size in the midrib region. अब यहाँ पर भी स्क्लेरेन्काइमेटस हाइपोडर्मिस मौजूद होती है और इसमें मिडरिब वाले पोर्शन में स्क्लेरेन्काइमस जो सेल्स हैं उसका नंबर ज़्यादा होता है। Hypodermis is absent below the lower epidermis. अब जो लोअर एपिडर्मिस है वहाँ पर हाइपोडर्मिस अनुपस्थित होती है except in the midrib region, यानी कि जो मिडरिब रीजन है उसके दोनों तरफ स्क्लेरेन्काइमेटस टिश्यू मौजूद होता है। Mesophyll is differentiated into palisade and spongy parenchyma. Mesophyll क्योंकि Leaflet का मुख्य काम प्रकाश संश्लेषण करना है, इसीलिए यहाँ पर मीजोफिल की कोशिकाएं उपस्थित होती हैं जो दो प्रकार की होती हैं, palisade tissue and spongy parenchyma. Palisade is present in the form of a continuous layer below the sclerenchymatous hypodermis. अब जो हाइपोडर्मिस सेल्स है जो कि स्क्लेरेन्काइमा की बनी हुई थी, जो हमारी Leaflet को मजबूती प्रदान करती हैं, उसके जस्ट नीचे पैलिसेड टिश्यू मौजूद होता है। Cells of palisade are radially elongated and filled with chloroplast. चूँकि इनका मुख्य काम प्रकाश संश्लेषण है, इसीलिए इनके अंदर क्लोरोप्लास्ट प्रचुरता में मौजूद होता है और ये रेडियली इलोंगेटेड होती है, मीन्स लंबी सेल्स होती हैं। Spongy parenchyma is present only in the wings directly above the lower epidermis. और जो स्पॉन्जी पेरेन्काइमा है लोअर एपिडर्मिस के जस्ट बाहर की तरफ, मीन्स लोअर एपिडर्मिस से जस्ट पास में प्रेजेंट होती हैं। चूँकि लोअर एपिडर्मिस के पास स्क्लेरेन्काइमेटस हाइपोडर्मिस एब्सेंट होती है, तो यहाँ पर डायरेक्टली स्पॉन्जी पेरेन्काइमा प्रेजेंट होता है।
The cells are oval, filled with chloroplast and are loosely arranged, having many intercellular spaces filled with air. Spongy parenchyma आकार में गोलाकार होता है और इनके बीच-बीच में इंटरसेलुलर स्पेसेस प्रेजेंट होते हैं। चूँकि ये प्रकाश संश्लेषण में गैसियस एक्सचेंज का काम करते हैं तो इंटरसेलुलर स्पेसेस जिनके अंदर एयर प्रेजेंट होती है और ये प्रकाश संश्लेषण में सहायता करते हैं। Few layers of transversely elongated cells are present in both the wings, just in between the palisade and spongy parenchyma. अब ऊपर की तरफ हमने बात की थी कि पैलिसेड टिश्यू प्रेजेंट है, नीचे की तरफ स्पॉन्जी पैरेन्काइमा प्रेजेंट है, तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में एक एलोंगेटेड सेल्स प्रेजेंट होती है जिसको हम ट्रांसफ्यूजन टिश्यू कहते हैं। Primary transfusion tissue present just on either side of the centrally located vascular bundle. Means इसके अंदर दो तरीके की ट्रांसफ्यूजन टिश्यू हुए, primary transfusion tissue and secondary transfusion tissue. Primary transfusion जो टिश्यू है वो हमारे वैस्कुलर बंडल के दोनों तरफ मौजूद होता है, जबकि सेकेंडरी जो ट्रांसफ्यूजन टिश्यू है वो हमारी जो विंग्स हैं, जो ब्लेड्स हैं, वहाँ पर प्रेजेंट होता है। A single vascular bundle is present in the midrib portion of the leaflet. अब अगर हम सेंटर की बात करें तो यहाँ पर एक सिंगल वैस्कुलर बंडल बीच में मौजूद होता है। The vascular bundle is conjoint, collateral and open and it is diploxylic. यहाँ पर वैस्कुलर बंडल हमारे रैकिस की तरह ही कोलेटरल है, कॉन्जॉइंट है, मीन्स जाइलम और फ्लोएम एक ही वैस्कुलर बंडल में मौजूद हैं। इन दोनों में से जाइलम अंदर की ओर और फ्लोएम बाहर की ओर तथा दोनों के बीच में ही कैम्बियम मौजूद होती है और यहाँ पर भी सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल जाइलम उपस्थित होते हैं। The triangular centripetal xylem is well developed with endarch protoxylem. Centrifugal xylem is represented by two small groups on either side of the protoxylem. तो ये वो कंडीशन हुई जो कि हमारे रैकिस को अगर हम टिप से काटते हैं तो वहाँ पर सेंट्रीपिटल जाइलम ट्रायंगुलर था, साथ ही साथ सेंट्रीफ्यूगल जाइलम दो पैचेस के रूप में मौजूद था हमारे, अ, सेंट्रीपिटल जाइलम के प्रोटोजाइलम के दोनों तरफ। वैसी ही कंडीशन हमारे रैकिस में भी देखने को मिलती है, मीन्स दोनों प्रकार के जाइलम दिखेंगे, इसीलिए डिप्लोजाइलिक जो कंडीशन है वो हमारे CYCAS के Leaflet में दिखाई देती है।
Phloem is arc shaped and remains separated from the cambium. Each vascular bundle is surrounded by a bundle sheath. और जो वेस्कुलर बंडल है उसमें जाइलम के बाद कैम्बियम और कैम्बियम के बाद फ्लोएम उपस्थित होता है और ये जो जाइलम और फ्लोएम है इस एक बंडल शीथ के द्वारा कवर्ड रहते हैं। The portion of the midrib in between the palisade layer and lower hypodermal region is filled with parenchymatous cells, of which some cells contain calcium oxalate crystals. अब जो इसके मिडरिब वाला पोर्शन है वहाँ पर पैलिसेड टिश्यू और लोअर हाइपोडर्मल रीजन के बीच में पैरेन्काइमेटस सेल्स होती हैं जिनके अंदर ऑक्सलेट क्रिस्टल्स मौजूद होते हैं। यहाँ पर इस डायग्राम में हम Leaflet का टीएस देख सकते हैं। चूँकि हम Cycas रिवोल्यूटा के टीएस की बात कर रहे हैं तो इसकी जो विंग्स हैं वो नीचे की तरफ इस तरीके से मुड़े हुए होते हैं, इसीलिए इसे हम Cycas रिवोल्यूटा कहते हैं क्योंकि ये रिवोल्यूटेड इन डाउनवर्ड्स। सेंटर में एक वेस्कुलर बंडल हम देख सकते हैं जिसके चारों ओर बंडल शीथ मौजूद है। जाइलम दो तरीके का है, ये जो रेड कलर का है that is हमारा सेंट्रीपीटल जाइलम और दो जो पैचेस के रूप में दिखाई दे रहा है ये हमारा सेंट्रीफ्यूगल जाइलम है और पैलिसेड पैरेन्काइमा हम यहाँ पर देख सकते हैं। इसी प्रकार से एक वेस्कुलर बंडल के अलावा अपर एपिडर्मिस जिस पर थिक क्यूटिकल की लेयर, लेयर है, स्क्लेरेन्काइमेटस हाइपोडर्मिस जो चार से छः लेयर की बनी हुई होती है, मिडरिब पोर्शन में स्क्लेरेन्काइमा क्लियर है। लोअर साइड में अगर हम बात करें तो स्क्लेरेन्काइमेटस हाइपोडर्मिस सिर्फ मिडरिब रीजन में प्रेजेंट है, बाकी पोर्शन में ये अनुपस्थित है। इसी प्रकार से पैलिसेड टिश्यू जो ऊपर की ओर मौजूद हैं और नीचे की तरफ स्पॉन्जी पैरेन्काइमा। लोअर सरफेस पर हम संकन स्टोमेटा देख सकते हैं, साथ ही साथ वेस्कुलर बंडल के अंदर सेंट्रीपीटल जाइलम जो ट्रायंगुलर शेप का है और इसके दोनों तरफ सेंट्रीफ्यूगल जाइलम। फ्लोएम और जाइलम के बीच में ये कैम्बियम मौजूद है और इसके नीचे की तरफ फ्लोएम और transfusion tissue, primary transfusion tissue जो कि हमारे वेस्कुलर बंडल के दोनों तरफ है और सेकेंडरी ट्रांसफ्यूजन टिश्यू जो कि हमारे लीफलेट्स की ब्लेड्स में मौजूद हैं। तो इस तरीके से Cycas के Leaflet के आंतरिक संरचना या इंटरनल स्ट्रक्चर को इसके टीएस के माध्यम से आसानी से समझा जा सकता है।
ये इसका सेलुलर डायग्राम हम देख रहे हैं। ऊपर की ओर cuticle, upper epidermis, sclerenchymatous hypodermis, palisade layer, accessory transfusion tissue या सेकेंडरी ट्रांसफ्यूजन टिश्यू, साथ ही साथ नीचे की तरफ गोलाकार पैरेन्काइमेटस सेल्स की बनी हुई स्पॉन्जी पैरेन्काइमा, लोअर सरफेस जिस पर संकन स्टोमेटा मौजूद होते हैं, और प्राइम, जो ट्रांसफ्यूजन टिश्यू है प्राइमरी जो कि हमारे वैस्कुलर बंडल के पास होता है, लोअर एपिडर्मिस, यहाँ पर क्रिस्टल्स ऑफ कैल्शियम ऑक्सलेट जो हमारे ग्राउंड टिश्यू में मौजूद होता है पैरेन्काइमेटस सेल्स के बीच में, साथ ही साथ एक बंडल शीट जो हमारे जाइलम और फ्लोएम को कवर किए रहती है, नीचे की ओर फ्लोएम है, जाइलम जो कि सेंट्रीफ्यूगल और सेंट्रीपीटल प्रकार का होता है और ये फ्लोएम से एक कैम्बियम के द्वारा सेपरेटेड रहता है। तो इस तरीके से एक सेलुलर डायग्राम हम Leaflet का देख सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, आज हमने बात की CYCAS के Rachis और CYCAS के Leaflet की आंतरिक संरचना या इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में। So this is all about today's lecture. Thank you.